New Website से जो छात्रवृत्ति के लिए Online हो रहा है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप, उसमें छात्रों का लगातार कमेंट आ रहा है कि सर Bonafide Certificate और Fee Structure हम कहां से बनाएं और कहां जमा करें, और 48 घंटों के अंदर जो Form अपडेट करने की बात की गई है हम कैसे अपडेट करें और कहां पे अपडेट कराएं, चाहे 2020 से लेकर 21 और 19 वाले छात्र, या बहुत सारे छात्र ये भी कमेंट कर रहे हैं सर 25,000 रुपये के आवेदन करें, 15,000 के लिए करें या 30,000 के लिए करें। बिल्कुल सभी अपडेट यहाँ पे दी जा रही है। मार्केट में एक, एक जो है गलत इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है कि 2700 का ही सिर्फ अप्लाई कर सकते हैं, तो वैसे अपडेट से बचे, वो आपका कोई टाइप करके आपको फैला दिया है, कोई ऑफिशियल नोटिस बोर्ड नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे बताते हैं कि Bonafide Certificate और Fee Structure आपको कहाँ से बनाना है। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा पूरी वीडियो को, ठीक है, थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना गाइज। लगातार आपकी स्कॉलरशिप पे अपडेट दी जा रही है और 30 सितंबर तक आपका लास्ट डेट है और पैसा आने तक लगातार अपडेट दी जाएगी। 48 घंटों का जो अपडेट है सबसे पहले आपको उस पर लेकर चलते हैं, सब कुछ यहाँ पे बताएंगे, जितना कुछ शुरू में बोला हूँ सब कुछ यहाँ पे बताएंगे। पहले 48 घंटे का जो अपडेट है वो कैसे करना है वो सभी यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, ठीक है। इस पे हम लोग जाएंगे क्योंकि यहाँ पे पोस्ट मैट्रिक के लिए नया Website लॉन्च हुआ है, तो डायरेक्ट जाने में थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, लंबा चौड़ा नाम है, इसीलिए आप यहाँ से शॉर्टकट में जा सकते हैं। ऑफिशियल Website पे आ जाएंगे, ऑफिशियल वेब खुल गया है। अब यहाँ पे जब अप्लाई पे आप क्लिक करेंगे तो देखिए कैसे 48 घंटों में अपडेट करने की बात क्या कही गई है। और यहाँ पे देखिए लगातार डेली अपडेट की जा रही है इस साइट को, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक महीने के अंदर जो है आपका पैसा आना है। Institution registration will be expired if profile and course is not updated within 48 hours. देखिए अगर आपका स्कूल या कॉलेज, आपका स्कूल या कॉलेज जो है इस पे रजिस्ट्रेशन लेता है नई Website पे, तो अगर आपका स्कूल या कॉलेज 48 घंटों के अंदर अपना प्रोफाइल या कोर्स जो है वो अपडेट नहीं करता है कि छात्र जो है जितना का रिसिप्ट दिखाया है उतना का यहाँ पे अगर अपडेट नहीं करता है, उस कंडीशन में जब इंस्टीट्यूट का रजिस्ट्रेशन जो है वो एक्सपायर कर दिया जाएगा। जब इंस्टीट्यूट का रजिस्ट्रेशन यानी कि आपके स्कूल कॉलेज का Website का रजिस्ट्रेशन ही यहाँ पे नहीं रहेगा, आपके school college.
Filo Tutor app, it's India's most convenient app for tutors. You can earn up to 20,000 rupees per month spending only 4 hours per day. Filo connects you to more than 10 students of classes 8 to 12 every year. One of the most unique features at Filo, you can follow your own schedule. Teach students hassle-free from anywhere, anytime. You can just teach topics you love. If you are good at just one or two topics, you can join Filo and earn as, as much you want. You have to help students with concept doubt, sometimes exam preparation or homework help.
Pay out easy monthly payments with extra incentives. जितना पढ़ाओगे उतना कमाओगे। And you can simply register with mobile number and get OTP. Become a part of Filo Premier League, earn more and learn more. And link in the video description. Download now.
रजिस्ट्रेशन ही यहाँ पे नहीं रहेगा तो आपने जो Form भरा है वो तो ऑटोमेटिक रद्द हो जाएगा। ठीक है, इस बात को समझ गए। तो अब बात आती है कि 48 घंटे के अंदर अपडेट कैसे करना है। तो 48 घंटे के अंदर आपको अपडेट नहीं करना है। आपने जिस स्कूल कॉलेज से Form भरा है, जिस स्कूल कॉलेज का नाम डाला है, उस स्कूल कॉलेज को 48 घंटे के अंदर इस पे आके अपडेट करना है। ठीक है, अब बोलोगे सर स्कूल कॉलेज कैसे अपडेट करेगा? जो स्कूल कॉलेज पहले से अपडेट कर रखा है उसको कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो उसने अपना प्रोफाइल और कोर्स सब कुछ डाल रखा है। लेकिन अभी भी जब इंस्टीट्यूशन रजिस्ट्रेशन पे चेक करेंगे तो आपको हो सकता है कि आपका स्कूल या कॉलेज का नाम इस वेबसाइट पे मिले ही नहीं, क्योंकि उन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है। इसीलिए मैक्सिमम छात्रों का Form भी रद्द हो रहा है। तो वो जब रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो 48 घंटों के अंदर उनको कोर्स भी अपडेट करना होगा। ये अपडेट हो गई। अब देखिए यहाँ पे आपको Bonafide Certificate वगैरह कैसे बनाना है, क्योंकि लास्ट डेट जो है वो 30 सितंबर है। कहाँ से बनाना है और कहाँ जमा करना है। अब यहाँ पे देखिए कल 5000 Form भरा गया था, ठीक है। अब यहाँ पे अभी तक जो है वो 6590 Form भरे जा चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे कैसे आपको क्या करना है। ये Bonafide Certificate का डेमो है। जरूरी नहीं कि आपका Bonafide Certificate दिखने में ऐसा ही होगा, आपका अलग भी दिख सकता है क्योंकि आपको साइबर कैफे निकाल कर देगा। ठीक है, तो इसके लिए टेंशन नहीं लेना है। अब Bonafide Certificate कहाँ से बनाना है और कहाँ जमा करना है, सबसे बड़ी बात। अगर आप 10th पास हैं, ठीक है, तो 10th पास से एडमिशन ले रहे हैं इंटर में, तो आपको कौन बताएगा कि आप जो है बोनाफाइड बोनाफाइड स्टूडेंट हैं, क्योंकि आपने पढ़ाई कहाँ की है, 10th से। तो सिंपल सी बात है कि 10th वाले कॉलेज या 10th वाले स्कूल, सॉरी 10th वाले स्कूल आपको बताएंगे कि आप बोनाफाइड स्टूडेंट हैं, तो आपको कहाँ से बोनाफाइड लेना है, आपको जहाँ से आप 10th पास किए वहाँ से लेना है, जो इंटर पास पे कर रहे हैं। समझ गए? जो 10th पास पे आवेदन कर रहे हैं वो 10th जहाँ से स्कूल से 10th पास किए हैं Bonafide Certificate वहीं से बनाएंगे, क्योंकि उन्होंने अभी तो 11th में एडमिशन लिया है। क्लियर हो गया। दूसरी बड़ी चीज़, जो ग्रेजुएशन में एडमिशन ले रहे हैं और इंटर पास कर चुके हैं, 12th पास किए हैं, उनके लिए बोनाफाइड कहाँ से बनाना है, तो जहाँ से आपने 12th पास किया है वहाँ पे आपको बोनाफाइड बनवाना है और जहाँ आपका एडमिशन हो रहा है वहाँ आपको जमा करना है। क्लियर हो गया। 10th वाले जहाँ से 10th पास किए हैं वहाँ से बोनाफाइड बनाएंगे और जहाँ 11th में एडमिशन लिए हैं वहाँ जमा करेंगे। इंटर वाले जहाँ से 12th पास किए हैं वहाँ बनाएंगे और जहाँ से ग्रेजुएशन में एडमिशन लेंगे वहाँ जमा करेंगे। क्लियर हो गया डाउट? कोई डाउट नहीं। अब यहाँ पे आपको बता देते हैं कि Fee Structure क्या है और आपको कहाँ से बनाना है।
अब देखिए Fee Structure, Fee Structure आपको कौन देगा? जहां आप एडमिशन लिए हो, जैसे टेंथ पास में पास करके और आप इलेवेंथ में एडमिशन लिए हो, तो Fee Structure कहाँ का दोगे? दो Fee Structure आप दे सकते हो, आप टेंथ वाला Fee Structure भी दे सकते हो और जहां इलेवेंथ में एडमिशन लिए हो वहां का भी Fee Structure दे सकते हो, ताकि दोनों का पेमेंट ऐड होकर आपका अच्छा खासा पेमेंट जो है वो बन जाए। समझ गए? इंटर वाले कहाँ का Fee Structure देंगे? और एक वन चीज़ और, आप टेंथ पास करके इलेवेंथ में गए हैं तो ये Fee Structure जो है आपको इलेवेंथ में जमा करना है, ठीक है। वो तो अपलोड हो जाएगा, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं, बस सिग्नेचर कराना होता है, ठीक है, सिग्नेचर कराना होता है। उसके बाद इंटर वाले, इंटर वाले कहाँ से Fee Structure बनाएंगे गाइस? जो इंटर पास कर ग्रेजुएशन में गए हैं, आप जहाँ ग्रेजुएशन में आपका एडमिशन हुआ है वो Fee Structure देगा आपको, ठीक है। तो एक तो वो हो गया, और चाहे तो आप 12th पास का Fee Structure भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, तो दोनों ऐड हो जाएगा और आपको जहां ग्रेजुएशन का एडमिशन ले रहे हैं वहां आपका जमा हो जाएगा, सिग्नेचर वगैरह करा कर अपलोड कर दिया जाएगा, इससे आपका पेमेंट भी थोड़ा बढ़ जाएगा। समझ गए इस बात को? Fee Structure और Bonafide Certificate सब कुछ समझ में आ गया। एडमिशन स्लिप जहां आप एडमिशन लिए हैं वहां का रहेगा, ठीक है, यानी ग्रेजुएशन में एडमिशन लिए हैं तो ग्रेजुएशन का, इंटर में एडमिशन लिए हैं तो इंटर का, ठीक है, जहां एडमिशन लिए हैं वहां का एडमिशन स्लिप लगेगा। इसके बारे में पहले ही बता दिया हूँ, जाति निवासी आय 1 अप्रैल के बाद का होना चाहिए, इसमें कोई डाउट नहीं, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ बता दिया था कि 9 बैंक है, सॉरी 8 बैंक है जिसमें आपका अकाउंट नहीं होना चाहिए, तो वो फिर से आपको याद दिला देता हूँ और आपको याद नहीं है तो Allahabad bank, Andhra bank, corporation bank, Dena bank, Oriental bank of commerce, Syndicate bank, United bank of India और विजया बैंक, इन सभी में आपका अकाउंट है तो आपका पैसा नहीं मिल पाएगा, ठीक है। सारी जानकारी यहाँ पे दे दी गई है गाइस, जो भी आपको मैं हेडलाइन में लिखा हूँ सारी जानकारी दे दिया हूँ, कैसे आपको अपडेट कराना है, क्या है Bonafide Certificate और कैसे आपको फी रिसिप्ट वगैरह जमा करना है, कहाँ जमा करना है। तो I think ये वीडियो में सारी जानकारी दे दी गई है, जो पूरी वीडियो देखेंगे सब कुछ समझ में आ गया होगा। आप Telegram चैनल जरूर से जरूर ज्वाइन कर लें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ आपके लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ तो वीडियो को शेयर जरूर किया कीजिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है Form भरने में, सही जानकारी नहीं होने के कारण लगातार उनका Form रद्द हो रहा है। आप देख सकते हैं कि कल मात्र 1000 Form ही सही हुआ, बाकी Form रद्द हो गया, ऑटोमेटिक रद्द होता है, मैसेज में नहीं जाता है, छात्रों को पता भी नहीं चलता है। तो गाइज मिलते हैं आपसे कल नई अपडेट लेकर, फिर सुबह 7 बजे मैं आ जाता हूँ, सात सवा सात में। तो आप डेली सात सवा सात में आकर ये स्कॉलरशिप की अपडेट लगातार पे मैं वीडियो देता जा रहा हूँ, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।